जोधा अफ्रुबाई इतिहासिक दावा नहीं करता है इसका उद्देश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेश पहुचाना नहीं है जोधा बेगम बदा रही है जाओ इससे चुपा दो जाओ भापी जाओ सलाम भापी जाओ प्रणाम कैसी यो बक्षिबानल हम तुम से पहले भी मिलने आने वाले थे हमें मोती भाई ने बताया था कि जब विश पीने के बाद हम मृत्यू के बहुत करीब पहुच गए थे आपने किस तरीके से हमारे लिए प्राथरा की थी भाभी है आप हमारी ये तो हमारा फर्स था ना आएए बैठिये इतना सब कुछ होने के बाद भी आपने हमें मुआफ कर दिया जब हमारे भाईजान हमसे मूँ मोड़कर बैठे आपने हमारा ख्याल रखा आपसे नेक औरत हमने आज तक नहीं देखी मगर भाभी जान आपको यहां नहीं आना चाहिए था भाईजान हमसे नाराज है आपका यहां आना उन्हें अच्छा नहीं लगेगा आखिर हम मुगल सल्तनत की गुनेगार है नहीं बक्षिबानू यदि हमारे दृष्टी से देखा जाए तो आपके मन में केवल अपने पती के लिए बहुत प्रेम है और आप तब भी हमारे लिए परिवार की सदस्य थी और आज भी वही है यह तो आपका बड़पन है अच्छा सीक्री से सलिम शाह बाबा ने आश्रवात की रुपें जानतरी हमें दिये हाथ आगे बड़ाईए अरे बक्षिबानू क्या हूँ आपको हम हाकीम साहबा को बुलाएं नहीं नहीं बाबी-जान हम बलकुल ठीक है यह यह तो आम बात है इसके लिए हकीम साहबा को क्यों बुलाना बक्षिबानू हमें पुरा विश्वास है कि आप हमसे कुछ छिपा नहीं रहे हैं सच सच बताईए क्या बात है पक्षिबानू हमें इश्वर के लिए बताइए कि क्या बात है हम मा बनने वाले है भापीजा पाक्षिवानु यह तो बहुत ही शुब समाचार है और समाचार के लिए तो आपके जहरे पर हर्श जाना चाहिए आखों में अशुरू रही हम अभी जाकर यह बात सबको बताते हैं नहीं भाबीजा किसी को मत बताईएगा यह बात सुनकर भाईजान खुश नहीं बलकि ना किसी को नहीं बताएंगी हमें वादा कीजिए हम आपको वच्छा देते हम वही करेंगे जिससे आपके मन को प्रस्नता मिलेगी हम खुश कैसे रह सकते भावीजा हम ऐसे बच्छे की मा बनने वाले हैं जिसके वालत पर पागी होने का दाग है जो जो गदार है जो इस वक्त कैद में है हम आपको वच्छन देते हैं शरीफ दिन जी को मुक्त कराने का हम और संभाव प्यास करेंगे आजाना में कभी मुआफ नहीं करेंगे बापिचा कभी नहीं शेंशा अलाके सल्तनत का कारोबार ठीक से चल रहा है मगर इन दिनों कुछ मुश्किलाग पेश आ रही है मेवाज से भी खबर अच्छी नहीं है राजवनशी अपने दोस्तों के साथ मिलकर वहापे हमला करने की कोशिश कर रहे है अगसा पाउन लिस्कुली को मेवाद की जिम्मेदारी सोपे जाए और शेहर में जो इहफाज़त के इंताजमात है मुस्से बहुत महाखुश है जिस तरह से अब उन माली कैद खाने से बाग है उसे बागी जगाओं के इहफाज़त पर भी सवाल उटते है जी हुजूर्ट लेकिन कैद के साथ साथ कुछ और जगों से भी गडबड़ी के इशारे मिल रहे हैं कारखाने के हिसाब भी कुछ साफ नहीं है दिवाने बैत्यूत मीर बंजिल इनके हिसाब पिछले छे मैनों से दुरूस नहीं पाया गया उर्साना के हाकिम अक्ता बेगी भी बता रहे थे के घोड़ों की खरीद फरोक्त में गडबड़ी पाई गई है कारखाने के लिए सौ बैल गाड़ी लोहा मंगाया गया था उसमें से बीस बैल गाड़ी लोहा कहां गया कुछ पता नहीं है जी हुज़ूर वो बास बास दूर के बारे में आपका क्या होगा है हुझतो है मुदर प्रिश्न मुदारे एनड नादर भूल गई क्या बिनती सुनकर भूल गई क्या बिनती सुनकर हे मान मोहान थे करुणा कर हे मुर लिहर है दा मुदर भूल गई क्रिश्न मुदारे एनड नादर भूल गई क्रिश्ना फ्रिश्ना जाए दिखारा मोती यह प्रसाद सब में बाट को जोजब एकम क्या आप हमें प्रशाद बर्ख्षेंगे जैन्षाद अप्रशाद आप यहां बोती तुमने बताये क्यो नहीं मुझे खुद नहीं मारमता शुदा बेगम कि हम यहां आए बताईए अप यहां क्यो आए काम कर रहे थे शुदा बेगम फिर आपको काते हैं सुना तो खुद को रोप नहीं पाए तक अगर आपको हमारा आन अच्छा ने लगए तो हम यहां से चले जाए तो की शेंशाद जमा किजेगा हमने अपका हाथ पकड़ा हूँ महरत इस बात के नहीं है कि आपने हमारा हाथ पकड़ा अगर इस बात की है कि आपने से छोल क्यों दिया बैठीं आपके साथ किया हुआ सफर बहुत सौना था शवदा बेगम यात्रा तो हमारी भी बहुत अच्छी रही शंशाप मकर आपको साथ अच्छा कै लगा सफर या फेर हमारे साथ यह कैसा प्रशन हुआ यात्रा तो हमने आपके साथ ही की थी सवाल इतना मुश्किल भी नहीं चोथा वेगम जितना आप घुमा के जवाब दे रहें बता भी दीशे मोती कि ये हमारी सवाल के जवाब देंगी अब शांति से बैठे रहें मोती, शीगरता से गरम पानी लेकर आओ करना क्या चाहती हैं आप अब जब आप हमारे लिए इतना कुछ कर सकते हैं तो हम पे तो कम से कम आपकी पैरों की पेड़ा दो ही कम कर सकते हैं यह उदा अब यह कुण सी बात हुई शाओर बीवी के पैर नहीं चूश सकते हैं लेकिन बीवी शाओर के पैस हुश सकते हैं ये कुंसी तैसी ही कुछ? आपके शेख जोदा विकम हमें कुद्गुद्धी होती है शेंचा एक बात बताए हमारी सहली है विचारी अपने पती से बिछड गई है अब कहना क्या चाहती है जोदा विकम साफ साफ कही है आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? हम आपको समझने लगे हैं जोदा विकम आपके चेहरे से बता सकते हैं कि आपके जहन में कुछ चल रहा है जिस बात से आप खुश पी हैं लेकिन लेकिन परिशान है कि आप हमसे कहें कैसे इच-चाहिए मत कही है आपने बिल्कु सही पहचाना शेंशा यदि हम आपसे कुछ मांगेंगे तो आप क्रोधित तो नहीं होंगे न बेशक नहीं जोदा विकम आप चूँ मांगेंगे हम आपको देंगे बताईए क्या चाहिए आपको परन्तु बात कुछ ऐसी है कि आप क्रोधित हो जाएंगे यह जब तक आप बताएंगे नितो हम गया किस है सकते हैं कि हम गुस्वा होंगे या नहीं बताईए वो हम बक्षी बानु से मिलने गए थे हम चानती है ना कि बक्षी बानु मुगल सर्थनत की कुनेगार है पर अब तु हम जलिम्शा बाबा की कुछ प्रसाद उने देने गए थे हमारे अच्छी होने के लिए उन्होंने बहुत दिल से दुए मांगी थी लेकर उससे मिलकर आपने कुना किया है जोधा पेकम जैशा बक्षी बानु कर्ब बती है वो मा बनने वाली है हम मामुशान बनने वाले है अब शर्फदिन जर्बक्षी बानु को चिमा कर दीजे उन्हें एक अफसर और दीजे जोधा बेकम शर्फदिन और बक्षी बानु को चिमा कर दीजे अब इस बारे में मुशे कोई बात नहीं करना चाहते है इस पल में आपके रिदे में इतना प्रेम हमर जाता है और दूसरी पल आप इतने निश्टर हो जाते क्यों शेंचा क्यों जोधा बेगम जैसे राजवन की औरस से ऐसी उमीद नहीं थी हमें कि वो हमारी वफादारी बूल जाएंगी अब इगम आप ही हमारी आखरी उमीद थी और आप नहीं हुजूर कहां मर गएते इतने दिन खबर लाए हो गुस्ताखी माफ हुजूर मगर जब से अबूल माली भागे है पहरा सख्त हो गया है इसलिए रास्ता निकालने में वक्त लगया खैर एक बुरी खबर है हुजूर बुरी खबर जी बुरी खबर ये है कि आप समयत बाकी खास कैदियों को रोतास के किले में भेजा जा रहा है ताकि अबूल माली का हादसा फिर से ना हो सके अगर हमें रोतास के किले में भेजा तो बहां से निकलना नामुम्किन हो जाएगा जोधा बेगम आपने अच्छा नहीं किया एक अच्छी ख़बर भी है हुजूर काश मेरे बस में होता इसे आपको पहले देना लेकिन आप सुनेंगे तो बेहत खुश हो जाएंगे अरे बेवकूफ नेक ख़बर को सुनाने में इतना वक्त नहीं लगाते क्या अच्छी कबर है कि बेगम बक्षिबानू बक्षिबानू क्या हुआ बक्षिबानू को हुजूर वो मा बनने वाली है आपको क्या हुआ जब कोई आउरत किसी को दिल से महपपत करती है तो बदकिस्मत से बदकिस्मत इनसान के किस्मत भी चमक जाती है हम समझीनी हुजूर जरुरत भी नहीं है तुम ने अब तक की सबसे अच्छी ख़बर दी है हमें हम बहुत जल्द यहां से बाहर होंगे बाहर होंगे? हुजूर मगर कैसे? गुलफाम यह दुनिया उन बेवकूफों से भरी है जो दमाग से नहीं बलकि दिल से काम लेते हैं बस देखते जाओ हम बहुत जल्द यहां से बाहर होंगे और तुम्हें मैं तुम्हारा इनाम दे रहे होंगे शुक्रिया बक्षी बानो, शुक्रिया आदाब मलिक आयाजम, जोधा बेगम आपसे मिलना चाहती है जोधा बेगम? इस वक्त? खै, भेजो उने नाव अमी जान, चीथती रहो क्षिमा कीजेगा हमें, शायद है आपके विश्राम करने का समय हम बाद में आ जाएंगे नहीं जोधा, अगर इस वक्त आई हो, तो जरूर कोई खास बात होगी आओ बैठो अमी जान, आपे समझ नहीं आ रहा की, कैसे कहें आपको वैसे ही, जैसे एक बेटी अपने मा से कहती है बात आपकी बेटी की ही है, बक्षिबानो की क्या किया बक्षिबानो ने, फिर कोई गुना नहीं अम्मी जान, हम सलीम शाह बाबा के हां से जो जंतरी लेकर आये थे वो बक्षिबानो को देने गए थे और तब हमें पता चला की बक्षिबानो मा बनने वाली है जोधा बेगाम जैसी, जलाल ने क्या नहीं किया तुमारे लिए, और तुम ने? समझ नहीं आता चोधा, इस खबर से हम खुश हो, कि हम नानी बनने वाले हैं या गम जताए, कि इस बच्चे के वालिद वहां मौझूद नहीं लेकिन बेटा, तुम्हें वहां नहीं जाना चाहिए था एक कुनेगार से मिलना मुगल कानून की खिलाफ है अगर जलाल को पता चल गया तो? उन्हें पता है, अमी जान हमने उनको सब कुछ बता दिया है और हमने इनसे कहा भी कि इस समय शर्फदिन जी का बक्षी बानों के पास रहना बहुत आवश्यक है इस बात के लिए हमने उनसे विनिती भी करी परन्तु उन्होंने सुईकार नहीं किया अमी जान, अब आप ही कुछ कर सकती है आप शैन्शा को समझाइए नो, कि वो बक्षी बानों को किशमा करते हैं नहीं जोधा, हम जलाल को अच्छी तरह जानते हैं पेशक बक्षी का माँ बनना एक अच्छी खबर है मगर जलाल, इस खबर की वज़े से अपना फैसला बदलने वाला नहीं शरीफ एक गद्दार है और ना तो जलाल को गद्दारी बर्दास है, ना ही गद्दार परन्तु उन्होंने अपराद हमारी विरुद्ध किया था और हमने उन्हें एक शमा कर दिया है फिर बक्षी बानू तो शेहनशा की बहन है ना और इस समय वो गर्भवती है ऐसे में उनके पास परिवार का साथ और प्यार दोना होना बहुत हावश्यक है यही तो मुश्किल है जोधा जलाल ये कुबूल नहीं कर सकता कि हमारे अपने खांदान से कोई अपने खांदान पर वार करे बेशक शरीफ उद्दीन के दबाव में आकर लेकिन बक्षी बानू ने तुम्हारे साथ ऐसा किया है बक्षी ने तुम्हें अर्प देकर तुम्हें बदनाम करने की कोशिश की और अब जब वो बेश से है तुम उसका साथ देने की सोच रही हो शरीफ उद्दीन और बक्षी ने तुम्हारे साथ जो खेल खेला है तुम्हारे जजबातों का जो जो मजाक बनाया है जलाल की नजरों में तुम्हें नापाक साबित करने की कोशिश की है उसके बाद शायद जलाल तो क्या हम भी उन्हें माफ नहीं कर सकते हैं परक्षी बादु ने जो किया वो उच्चित नहीं था और आप भी जो कुछ भी कह रही है वो भी अनुच्चित नहीं है परन्तु इस सबे प्रश्न हमारी परिवार की एकता का है पर बक्षी बादु को हम अपनी ननन नहीं नी बेहन मानते हैं अम्मी जान शमा कीजेगा अम्मी जान जहाए आप और शैंशा बक्षी बादु के विरुद्धो परन्तु ऐसे समय में हम उनका साथ नहीं जोर सकते और अप्राधी को दंड देकर नहीं सुधर आ जाता है अप्राधी सुधरता है पश्चा ताप से बक्षी बादु के चेहरे पे साफ पश्टावा जह लगता है अमी जान और अधी अब इससे अधिक हमने उन्हें दंड दिया तो पर अप्राधी तो हम हो जाएंगे ना मी जान आप शहेंशा के अकेलेपन को लेकर कितनी चिंतित रहती थी पर तानिक सोची है बक्षी बादु तो कितनी अकेली हो गई है उनका साथ देनीक ले तो कोई भी नहीं है हम कुछ नहीं जानते है अबिजा आपको कुछ करना होगा आप शहेंशा को समझाइए ना कि वो बक्षी बारु को शबा करते है या परवर्दिकार हमारी सारी दुआउं का सिला जोधा बेगर की शकल में दे दिया तूने जोधा बेटा इतनी पाक है तुमारी रूख और उससे भी ज्यादा पाक है तुमारी मियत काश सबका दिल तुम्हारी जितना साफ होता क्या बात है मेचान सब खेह रहे हैं अब सुम्हारी अचाना क्या है कि हमसे कोई कि उस्तागी हो गई हमेचान बस एक इशारा करें आपकी हर जरूत का पूरा करेंगे कोई शिकायत का मौका नहीं देंगे हम आपको बली हम सब की तमाम जरूरते तुम आज तक पूरी करते आए हो लेकिन आज हम बस ये फर्याद लेकर आए हैं कि इस वक्त बख्शीबानों की जो जरूरते हैं तुम उन्हें भी पूरी करतो अमिर्चा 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 कभी आपको ना नहीं करें लेकिन अगर आप ये चाहेंगे कि हम बख्शीबानों को माफ कर दें तो हमें माफ करिए हमें गद्दार को माफ नहीं करेंगे खासकर उस गद्दार को जिसने हमारी बेगम को बनाम करने की पुशिष की.